आपका पहला सवाल है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन था? आपके ऑप्शन है A Hargobind Khorana, B Mother Teresa, C Rabindranath Tagore, D Chandrashekhar Azad. आपका आंसर है सी रविंद्रनाथ टैगोर। आपका दूसरा सवाल है, दोहरा शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? आपके ऑप्शन है A Mithali Raj, B Poonam Yadav, C Anjum Chopra, D Shafali Verma. आपका आंसर है ए मिताली राज। आपका तीसरा सवाल है, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? आपके ऑप्शन है A J J Thomson, B C V Raman, C Mother Teresa, D Bhimrao Ambedkar. आपका आंसर है बी सी वी रमन। आपका चौथा सवाल है, निम्नलिखित में से किस शहर को झीलों की नगरी कहते हैं? आपके ऑप्शन है ए श्रीनगर को, बी धर्मशाला को, सी कश्मीर को, डी उदयपुर को। आपका आंसर है डी उदयपुर को। आपका पांचवा सवाल है, मनुष्य के चेहरे पर कितनी हड्डियां होती है? आपके ऑप्शन है ए ग्यारह हड्डियां, बी तेरह हड्डियां, सी चौदह हड्डियां, डी सोलह हड्डियां। आपका आंसर है सी चौदह हड्डियां। आपका छठा सवाल है, माइकल एंजेलो नामक वायरस दुनिया में चिंता का कारण कब बना था? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ अट्ठासी में, बी उन्नीस सौ तिरानवे में, सी उन्नीस सौ पचानवे में, डी उन्नीस सौ छियानवे में। आपका आंसर है बी उन्नीस सौ तिरानवे में। आपका सातवां सवाल है, चाय की खोज सबसे पहले किस देश में हुई थी? आपके ऑप्शन है ए चीन में, बी नेपाल में, सी भारत में, डी अमेरिका में। आपका आंसर है ए चीन में। आपका आठवां सवाल है, किस महापुरुष की जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Swami Vivekananda, C Sardar Bhagat Singh, D Chandrashekhar Azad. आपका आंसर है बी स्वामी विवेकानंद। आपका नौवां सवाल है, भारत की तीसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? आपके ऑप्शन है ए तेलुगु भाषा, बी पंजाबी भाषा, सी मराठी भाषा, डी तमिल भाषा।
आपका आंसर है ए तेलुगु भाषा। आपका दसवां सवाल है, निम्नलिखित में प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए औद्योगिक क्षेत्र को, बी सेवा क्षेत्र को, सी कृषि क्षेत्र को, डी इनमें से कोई नहीं। आपका आंसर है सी कृषि क्षेत्र को।